सो गाइज़ आज की वीडियो में हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं कैशॉन की तरफ से आने वाला एक शॉर्टी यानी छोटी सेल्फी Stick, जो कि सब्सटीट्यूट है गोप्रो के शॉर्टी का, जिसको मैंने अमेज़ोन से परचेज़ किया है। अगर इसके प्राइस की बात कर ले तो ये अप्रॉक्स सिक्स हंड्रेड रुपीज़ का मिल जाता है, लिंक डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूँगा। और वहीं अगर गोप्रो के ओरिजिनल शॉर्टी की बात कर लें तो उसकी प्राइस अप्रॉक्स 2500 यानी ढाई हज़ार रुपये है। तो चलिए फटाफट से अनबॉक्सिंग करते हैं और देखते हैं कि हमें बॉक्स में क्या-क्या मटेरियल मिलता है। सो गाइज़ आप देख सकते हो कि बॉक्स को ओपन करने के बाद हमें बॉक्स के अंदर एक इनवॉइस मिल जाती है और अगेन एक बॉक्स मिल जाता है। तो इनवॉइस को हम बाद में पढ़ेंगे और इस बॉक्स को भी ओपन करके देख लेते हैं। इस पर देख सकते हो कैशॉन की ब्रांडिंग दी हुई है। तो फटाफट से इस बॉक्स को भी ओपन कर लेते हैं। तो इस बॉक्स के अंदर भी हमें एक और बॉक्स मिल जाता है जिसके अंदर हमारा प्रोडक्ट है। तो इसके अंदर हमें एक Tripod मिल जाता है जो हमारा शॉर्टी है और एक स्क्रू मिल जाता है जिसकी हेल्प से हम अपने गोप्रो को अटैच करेंगे। तो आप देख सकते हो कि कैशॉन की ब्रांडिंग दी हुई है और एंड आप देख सकते हो कि ओपन करने के बाद कुछ इस प्रकार से साउंड आता है, क्योंकि यहाँ पे लॉक करने के बाद थोड़ा सा एक लॉक मैकेनिज्म दिया हुआ है जब आप क्लोज़ करते हैं। और आप देख सकते हो यहाँ पे टेक्सचर बना हुआ है ताकि ग्रिप अच्छे से बन सके और रबराइज्ड फिनिश किया गया है। और बैक के पोर्शन में आप देख सकते हो कि रबराइज्ड ग्रिप लगी हुई है, अगर आप कहीं पे स्टैंड करते हो तो ये स्लिप होने से इसे बचाता है। अब इसके पूरे सेक्शन को अगर ओपन कर ले तो काफ़ी टाइट सा सेक्शन मिल जाता है। तो इसको वन बाई वन करके सारे सेक्शन को ओपन कर लेते हैं। तो आप देख सकते हो कि मेरा पूरा सेक्शन अभी ओपन हो चुका है और इसकी हाइट को कंपेयर करने के लिए मैं अपने हाथ का यूज़ करता हूँ और अपने हाथ पे अगर मैं रख के कंपेयर कराऊँ तो देख सकते हो आपको कुछ इतनी हाइट आपको यहाँ से मिल जाती है। I hope कि आइडिया लग रहा होगा कि 10 इंच अप्रॉक्स कितना होता है। तो ये 10 इंच की है जिसे आप पॉकेट में भी क्लोज़ करने के बाद रख सकते हो।
ऑल राइट गाइस, तो अभी आप देख सकते हो कि मैंने अपने गोप्रो को अपने कैसॉन Tripod से कनेक्ट करा रखा है, जो मेरा शॉर्टी है। तो चलिए फटाफट से एक बार टेस्टिंग कर लेते हैं कि ब्लॉगिंग में कितना कंफर्टेबल है ये।
तो गाइस जैसा कि आप देख सकते हो कि मैंने अपने गोप्रो को कनेक्ट करा रखा है अपने कैसॉन के Tripod जो शॉर्टी है। और अभी आप देख सकते हो कि मैंने हाथ अभी पास में ही है, मैंने हाथ को भी पूरा खोला नहीं है, पूरा एक्सटेंड नहीं किया है। तो आप देख सकते हो कि मेरा सुपर व्यू में अब मेरा जो लेंस मोड है वो सुपर व्यू में है, यानी कि जितना वाइड ये कवर कर सकता है उतना वाइड ये कवर कर रहा है। अभी मैं अपने हाथ को पूरा दूर करता हूँ तो आप देख सकते हो कितना एरिया ये कवर करता है। मैं अगर इसके एक एक सेक्शन को अगर ओपन कर लेते हैं, आप देख सकते हो कि एक सेक्शन अगर मैं ओपन करता हूँ तो कुछ हाइट इतनी होती है, और पूरा सेक्शन अगर मैं ओपन कर देता हूँ तो आप देख सकते हो कि पूरा अगर मैं ओपन कर देता हूँ तो और हाथ को अपने पूरे बढ़ा देता हूँ, या अगर पास में आप रखते हो तो अभी आप देख सकते हो कि अभी चलते हुए आप व्लॉगिंग कर सकते हो। तो आप फील कर सकते हो कि व्लॉग करने में कितना कंफर्टेबल हो, हो जाता है। पूरा ओपन करने के बाद साइड में आप ऐसे होल्ड करने के बाद आप चल चल के चलने के साथ व्लॉगिंग कर सकते हो। और साइड के कुछ व्यू अगर आप दिखाना चाहते हो तो आप देख सकते हो, अगर मैं व्लॉगिंग करता हूँ तो आप देख सकते हो कि साइड का पूरा एरिया अच्छा खासा कवर कर रहा है। जैसा कि मेरा अभी बैक, मेरा गोप्रो 9 है, इस वजह से बैक स्क्रीन में जैसे मैं देख पा रहा हूँ कि मुझे साफ साफ दिख रहा है कि मेरा अच्छा खासा ये एरिया कवर कर रहा है। तो अब जैसे कोई साइड में कोई भी चीज़ अगर आप दिखाना चाहते हो तो आप अच्छे से दिखा सकते हो। होल्ड करने में कंफर्टेबिलिटी ठीक है, बिल्ड क्वालिटी प्राइस पॉइंट के हिसाब से ठीक है। थोड़ा सा अब ओरिजिनल जो शॉर्टी है गोप्रो का अगर उससे कंपेयर करेंगे तो इसकी क्वालिटी थोड़ा सा डाउन है, थोड़ा सा लगता है कि चीप है ये देखने में। 600 के प्राइस पॉइंट के हिसाब से ठीक है मैं बोलूँगा। और अगर आप इसको लेना चाहते हैं डेफिनेटली ले सकते हैं। लाइट वेटेड है काफ़ी। और यहाँ पे आप देख सकते हो कि यहाँ पे इस पर थोड़ा सा टेक्सचर दिया हुआ है, थोड़ा सा रफ सा टेक्सचर यहाँ पे दिया हुआ है, तो इस वजह की वजह से ग्रिप अच्छी बन जाती है। तो इसको पकड़ने में काफ़ी कंफर्टेबल फील हो रहा है कि हाथ से सरक नहीं रहा है। जैसे गोप्रो का ओरिजिनल भी है, उसको जब मैंने यूज़ किया था तो काफ़ी स्लिपरी सा फील होता है। जब हाथ आपका जैसे पसीना होता है तो आपका हाथ काफ़ी स्लिपरी हो जाता है, बट इसमें आपको ग्रिप अच्छी बन जाती है। और ये कुछ रिव्यू था ऐसा, तो आप देख सकते हो कि अगर मैं पूरा हाथ अपना ओपन करूं और अगर मैं एक बार पूरा रोटेट करके दिखाऊं। गैस मैंने एक सेल्फी स्टिक है जो अप्रॉक्स वन मीटर की है, तो उसकी भी एक वीडियो मैं बना के डाल चुका हूँ। तो आप अगर कंपेयर करना चाहते हैं तो नेक्स्ट वीडियो में उसके कंपैरिजन की भी डाल दूंगा। तो आप दोनों वीडियो को देख के आप डिसाइड कर सकते हो कि आपको शॉर्ट ही लेना है या सेल्फी स्टिक, क्योंकि जितना ये एक्सटेंड होता है ना, तो सेल्फी स्टिक जब क्लोज रहती है तब इतनी हाइट उसकी होती है, तो वो मुझे ज़्यादा कंफर्टेबल लगी इसके मुकाबले। प्राइस पॉइंट दो चार सौ रुपये का डिफरेंस है, बट वो मुझे काफ़ी अच्छी लगी कि अगर आप और अच्छा खासा एरिया कवर करना चाहते हैं तो उसको पूरा ओपन करने के बाद उसको देख सकते हैं।
वहीं इसके स्टैंड का यूज़ करने के बाद आप easily time lapse, hyper lapse, time warp etcetera आप इजीली शूट कर सकते हैं।
आई होप गाइस कि आपको रिव्यू अच्छा लगा होगा। तो अगर आप इसे लेना चाहते हैं तो डेफिनेटली आप इसे कंसीडर कर सकते हैं। Thank you.